रेल्वे के चेतर में पूर्णिया को दो बरी रेलगारी की सौगाथ मिली है अब जन्हित एकस्प्रेस और जन सेवा एकस्प्रेस दो ट्रेन का सफर पूर्णिया के लोग कर पाएंगे पूर्णिया के सांसत संतोज कुसवह और सदरविधायक विजे खेमका ने जनहीत एक्सप्रेस और जनसेवा एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया जनित एक्सप्रेस पहले सहरसा तक चलती थी जो अब पूर्णिया कोट से खुल कर पाटली पूतर तक जाएगी इस ट्रेन के खुलने से पूर्णिया के लोगों को पटना जाना आसान हो जाएगा वहीं जनसेवा एक्सप्रेस बनमनकी से अमरी सर तक चलती थी जो अब बढ़ कर पूर्णिया कोट तक कर दी गई है पूर्णिया के सांसद संतोस कुसवा ने बताया कि परधान मंतरी ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये दोनों ट्रेनों का उदगाटन किया था जबकि हमने हडी जंडी दिखा कर जनहीत और जनसेवा एक्सप्रेस को रवाना किया है उन्होंने कहा कि अब आने वाले दिनों में रेल के मांचितर में भी पूर्णिया की पहचान और बढ़ेगी देखिए आज पूर्णिया वासियों के लिए सुखत दिन है सौभाग का दिन है कि आज से हम लोगों को जनित एक्सप्रेस पूर्णिया कोट से बटली पुत्रा के लिए रात में सारे आठ वेजे खुल गई जिसका आदने प्रधान मंत्री जी ने वीडियो कॉर्फरेंसिंग से सुवारम की आज इसका हम लोगों ने यहाँ पे जन्डी दिखा के इसको विदा करने का काम किये पहले कोई ट्रेन नहीं थी इस इलाके से पटना जाने के लिए पूर्णिया को एक नई सौगात मिली जनित एक्सप्रेस के रूप में इसके लिए हम देश के प्रधान मंत्री जी को रेल मंत्री जी पर अभार ब्यक्त करते हैं साथ ही जन्सेवा एक्सप्रेस जो पहले बर्मनकी से चलके अम्रिश्चर को जाती थी जन्सेवा का विस्तारी करन पूर्णिया फोट से हुआ है इससे भी पूर्णिया के लाको लाक लोगों को फाइदा होगा तो दिल्ली जाना चाहेंगे अम्रिश्चर जाना चाहेंगे इस ट्रेन से लोगों को लाब मिलेगा तो आज दो नई ट्रेनों का हम लोगों ने सु विदा के छेत्र में और भी काम होने हैं डबल इंजन की सरकार है नरेंद मोदी जी की नेत्रित में आज ही प्रधान मंत्री जी ने कहा है कि अगले पान साल में रेल परैटी में है और काम होगा तो मुझे विश्वास है कि पुनिया में वासिंग पीट से लेके लंबी दूरी की ट्रेन बंदे भारत जैसी ट्रेने पुनिया को भी मिलेगा सिमांचल को मिलेगा ऐसा मेरा विश्वास है या तो बंदे भारत ट्रेन पुनिया कोट से चले या जोगवनी से चले या मांग पुर्म में ही प्रधान मंत्री जी से हमने किया है और रेल मंत्री जी से भी किया और आने वाले समय में बंदे भारज एसी वी ट्रेन पूनिया को भी मिलेगा ऐसा मेरा पक्का विश्वास है और रेल के छेत्र में पूनिया मांचित में पीजे था अब निरंतर तेजी से आगे बढ़ रहा है अब एक पीछे ही सिल्ली गोरी जाने के लिए जोग्मनी से सिल् और जानकी एक्सप्रेस के लिए जानकी एक्सप्रेस का ठारा हो गया है अब बारी है हाटे बजारे की हाटे बजारे को भी हम लोग ठारा आएंगे और मान्य मंतिजी से बात हुई है रेल्वे बोर्ड में उसका भी प्रस्ताव लंबित है और जो कटिहार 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 पाटना कोईंट शिटी चलने वाली आने वाले समय में वो भी विस्तार होगा और आने वाले समय पूरिए को और हुच्छी पूर्णिया को अ Anandia तक चन्ता को पहुचाने का काम करेगी यात्रा शुगम होगी और एक अम्रित सक्टत्रे जाने का का काम करेंगे और देश के यससी प्रधान मंत्री नरंदर भाई मोजी जो सदेव जन हित की बात करते हैं जन्ता हित की प्यार पर भी है और इस द्रिश्टी कोन से हमारा पुर्णिया रेल के चेतर में आगे बढ़ चला है इसमें समाजिक शंगठन यहां के जन्पतिनी दी हमारे पार्टी के नेता सारे लोगों का प्रियास रहा कि पुर्णिया जंसंग से और पुर्णिया कोड्स से लंबीदु शेतर जदियों के नित्रित में शांसदवी थे मैं भी उसमें हूँ और सारे लोगों ने मिल करके जन्हीं और जन्सेवा लेन को हम लों ने हरी जंडि दिखाने का काम या है और यह जंडि घरी है यह विहार के जंडि है इसलिए बढर्तिया जंता पार्टी के नेता नेतर यहाँ से चलेगी और हम सब सतत प्रत्वसील हैं कि पुर्णिया एल सिवधा में आगे पढ़े आने वाले समय में बिहार से मोदी जी को इंडिया की 400 सीट में से 40 की 40 सीट मिलेगी और बिहार से दबल इंजन की जो सरकार है बाजपा के पार्टी के कारी करता के जोर से मोधी जीता मैं विशेश अभार यक्त करता हूँ तो उन्होंने दो ठेन यहां से देने करता हूँ है ऐसी ही खबरों के लिए करे सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक यू